हेलो फ्रेंड वेलकम बैट टू माई चैनल तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बहुत ही सुंदर लटकन बनाना बताऊंगी बड़े ही आसान तरीके से तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा तो इसी के साथ वीडियो सुरू करते हैं तो सबसे पहले हमको यहां पर कपड़ा ले लेना है इसको दो लेयर कर लेना है कपड़ा उसके बाद हम उसको चार फोल में मोल लेंगे उसके बाद हम यहां पर निशान लगाएंगे हमको थोड़ा बड़ा तियार करना है लटकन तो हम साड़े चार इंच के निशान लगाएंगे चवड़ाई में साड़े चार इंच और लंबाई में भी साड़े चार इंच यहां से भी हम साड़े चार इंच नाप लेंगे हमको यहां पर इसक्वाइर में लाइन खिच देना है उसके बाद हमको यहां से कट करना है तो हम इस तरह से कपड़ा काट लेंगे यहां से हम निकाल देंगे इसको काटके तो यहां पर हमारा कपड़ा कट गया है उसके बाद हम इसको स्टीचिंग करेंगे यहां से सिलाई लगाएंगे इसी तरह से दूसरें सिलाई लगाएंगे तो यहां पर हम इसको सिलाई लगा लिए है उसके बाद हम यहां पर छोटा छोटा कट देंगे इस तरह से हम इसको पलट लेंगे तो यहां पर हम नोक निकाल लिए है उसके बाद इसमें हम कपड़ा भरेंगे तो देखिए हम कपड़ा काटके रख लिए हैं अगर आप लोग के पास फार्म होगा तो फार्म भी डाल सकते हैं लेकिन मैं इसमें कपड़ा डालूंगी तो इसमें हम एक कपड़ा भर लिए हैं उसके बाद इसको हम ऐसे मोड के सिलाई लगाएंगे अब धिहान रहें इसको एक बराबर सिलाई लगाना है इस तरह से इसी तरह से हम दूसरा भी मोड के सिलाई लगा लेंगे ऐसे दोनों देख लीजिएगा कि एक बराबर है की नहीं उसके बाद यहां से हम सिलाई लगाएंगे तो यहां पर हम सिलाई लगा लिए हैं उसके बाद इसमें हम मोटी लगाएंगे तो इसमें मोटी लगाने लिए हमको सुही ले लेना है उसके बाद इसमें हम इस तरह से ऐसे डाल लेंगे इसके बाद मोटी लगाएंगे इस तरह से इसी तरह से हम यहां से यहां तक के पूरा लगा लेंगे मोटी तो यहां पर हम लटकन में मोटी लगा लिए हैं देखिए इस तरह से अब इसमें हम दोरी बनाएंगे इसलिए हम साड़ी के किनारे से इसको काट लिए हैं हम दो डोरी बनाएंगे यह हमारा देखिए इंच चोड़ा है तो यहां से हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे भाउ कि तो यहां पर हम सिलाई चला लिए हैं अभू स atraviesС infra विभंद इसकोहिए पर यहां से हम कपड़ा इस तरह से काट देंगे बनावोट के भीखे इसमें चाले लस निया डालेंगे यहां पियों कर लगा लिए हैं इसके दिया हैं से फितर द्वरोट करेंगे इसके बाद यहां पर इसे धागा के बीच में डालेंगे, उसके बाद इस तरह से हम उल्टी सूई करके इसके अंदर इसको डाल देंगे इस तरह से, तो यहां पर हम डोरी पलट लिये हैं, उसके बाद इसको हमको दो कर लेना है, तो दोनों डोरी लगा लिये हैं लटकन में, आई होप यह वीडियो आप लोग को पसंद आया हो, तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करिए, तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, ठैंक्स पार वाचिंग